हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं Ohm's law के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो हमारे पास voltage होती है और जो current होती है, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, क्या संबंध है। यानी कि जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए कि ये हमारे पास एक conductor है, यानी कि एक तार है, ठीक है। मान लीजिए कि ये हमारे पास एक conductor है और इस conductor में जो हमारे पास current फ्लो करती है वो current जो है वो I current फ्लो करती है, और जो इस conductor के अक्रॉस में voltage है वो कितनी है, V है, ठीक है। तो इस V और इस I के बीच में क्या रिलेशन है, यानी इस voltage और इस current में रिलेशन क्या है, इसको सबसे पहले, इस रिलेशन को सबसे पहले जर्मन के एक साइंटिस्ट, यानी कि जो जर्मन के रहने वाले थे, जिनका नाम था George Simon Ohm, उन्होंने ही इस voltage और current के बीच में क्या रिलेशन है उन्होंने ही सबसे पहले डिस्कवर किया था। यानी उन्होंने ही सबसे पहले voltage और current के बीच में रिलेशन क्या है उन्होंने ही सबसे पहले पता किया था, इसीलिए उन्हीं के नाम पर यह नाम पड़ा है Ohm's law, या फिर कहिए कि उन्हीं के रेस्पेक्ट में यह नाम पड़ा है Ohm's law. और ये लॉ क्या कहता है कि जो हमारी current फ्लो कर रही होगी conductor के थ्रू, यानी तार के थ्रू जो current फ्लो कर रही होगी वो डायरेक्टली proportional होगी voltage के। यानी कि जैसे जैसे हमारी voltage इंक्रीज करेगी वैसे वैसे हमारी current भी इंक्रीज करेगी, ठीक है। यानी कि इस तरीके से लिखा होता है V is directly proportional to I, यानी कि जैसे जैसे हमारी voltage इंक्रीज करती है वैसे वैसे हमारी current भी इंक्रीज करेगी। तो ये क्या है, एक दूसरे के डायरेक्टली proportional होते हैं। अब जब हम इस डायरेक्टली proportionality को हटाते हैं तो यहां पर हमारे पास एक constant जुड़ जाता है R, जो हमारे पास होगा conductor का रेजिस्टेंस, ठीक है। अब अगर हम Ohm's law की डेफिनेशन देखें तो हमेशा से लिखता है एट constant temperature. क्या लिखता है, at constant temperature. Temperature constant क्यों रखता है फ्रेंड्स, क्योंकि इस साइंटिस्ट को, ये जो हमारे पास George Simon Ohm थे, इस साइंटिस्ट को पता था कि अगर हम temperature के साथ छेड़खानी करते हैं, यानी temperature को अगर हम चेंज करते हैं, या फिर कहिए कि temperature अगर हमारा वेरी करता है यानी चेंज होता है, तो मेटल्स में क्या होता है, मेटल्स का रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि ये हमारे पास एक, ये हमारे पास एक conductor है, कॉपर का conductor है, तो इसमें क्या होंगे, एक तो इसमें होंगे इलेक्ट्रॉन्स और दूसरे होंगे पॉजिटिव आयंस, यानी एटम्स होंगे जिन पर पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। तो बहुत सारे इसमें इलेक्ट्रॉन्स भी हैं और बहुत सारे इसमें पॉजिटिव आयंस भी होंगे। तो जब हम जब हमारे पास temperature इंक्रीज करता है या फिर कहिए कि temperature जब बढ़ता है तो अंदर से इनकी जो कोलिजन स्पीड होती है या फिर कहिए कि जो कोलिजन इनके बीच में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के साथ जो टक्कर खाने की उसकी वेलोसिटी होती है, या फिर इलेक्ट्रॉन जो हमारे पॉजिटिव आयंस के साथ टक्कर खाता है उसकी टक्कर में क्या हो जाता है, यानी बहुत ही तेजी के साथ वो टक्कर खाते हैं, यानी कि कोलिजन वेलोसिटी कहिए कि कोलिजन जो टक्कर खाने की वेलोसिटी होती है वो इंक्रीज कर जाएगी, बढ़ जाएगी temperature के इंक्रीज करने से, ठीक है। तो जब इनकी टक्कर खाने की वेलोसिटी जो है इंक्रीज करेगी तो एक तरह से क्या होगा, रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, या फिर कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन को ज्यादा प्रॉब्लम होगी या फिर ज्यादा टाइम उसको लगेगा आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। तो यानी कि temperature के इंक्रीज करने से रेजिस्टेंस जो है मेटल्स का इंक्रीज करता है, बढ़ जाता है। इसलिए इस साइंटिस्ट को यह चीज पता था कि अगर हम temperature को कांस्टेंट नहीं रखेंगे तो हमारे पास रेजिस्टेंस जो है वो कांस्टेंट नहीं रहेगा, है ना, रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। और अगर रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो यहां पर current जो है वो घट जाएगी, कम हो जाएगी। तो हम नहीं कह सकते V is directly proportional to I होगा। फिर यहां पर ये जो लॉ है ये क्या होगा, नॉट एप्लीकेबल होगा, यानी एप्लीकेबल ही नहीं होगा, है ना। तो लॉ जो हमारे पास होते हैं ये कभी भी चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। इसलिए यहां पर क्या है कि ये जो रेजिस्टेंस, ये जो temperature है इसको कांस्टेंट रखना जरूरी है। क्यों temperature को कांस्टेंट रखना जरूरी है? क्योंकि हमें रेजिस्टेंस को कांस्टेंट रखना है। जब हमारा रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा तो हम कह सकते हैं कि V जो है वो डायरेक्टली proportional टू है I के, यानी कि जैसे जैसे voltage बढ़ेगी वैसे वैसे current इंक्रीज करेगी, या फिर कहिए कि अगर current इंक्रीज कर रही है हमारे conductor के थ्रू, इसका मतलब है कि voltage जो है वो इंक्रीज कर रही होगी, ठीक है। इसके अलावा लिखता है कि रेजिस्टेंस को अगर हमने कांस्टेंट रखना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, length को कांस्टेंट रखना पड़ेगा और एरिया को कांस्टेंट रखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि हम जानते हैं फ्रेंड्स कि रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है R बराबर होता है रो एल अपान एरिया के, ठीक है। तो यहां पर आप देखिए कि अगर length को हम इंक्रीज करेंगे, यानी length को अगर हम बढ़ाते हैं तो फिर रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। इसलिए हमने length को भी क्या रखना है, कांस्टेंट रखना पड़ेगा अगर हमने रेजिस्टेंस को कांस्टेंट रखना है। इसके अलावा यहाँ पर जो तार का एरिया है वो भी हमें क्या रखना पड़ेगा, कांस्टेंट रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर अगर एरिया को हम कम या ज्यादा करेंगे तो यहाँ से रेजिस्टेंस भी कम या ज्यादा होगा। तो हमने क्या करना है, रेजिस्टेंस को कांस्टेंट रखना है, इसलिए हमें तार का एरिया भी क्या रखना पड़ेगा, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। ठीक है, तो यही लिखता है कि एक तो हमारे पास टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है, दूसरा हमने लेंथ को कांस्टेंट रखना है और एरिया को कांस्टेंट रखना है। ठीक है, अगर हमने रेजिस्टेंस को कांस्टेंट रखना है तो, तो जब हमारा रेजिस्टेंस कांस्टेंट हो जाएगा तो ये जो लॉ है तब हम कह सकते हैं V is directly proportional to I होगा। ठीक है, अब अगर हम ग्राफ प्लॉट करें voltage और current का, अगर हम ग्राफ ड्रा करते हैं voltage एंड current का, तो ये क्या होगा, मान लीजिए यहां पर इस तरीके से ये वाई एक्सिस में हमारे पास voltage है और एक्स एक्सिस में हमारे पास current है। मान लीजिए कि voltage हमारी 5 वोल्ट इंक्रीज कर रही है, तो यहाँ पर उस टाइम पर current कितनी इंक्रीज कर रही है, एक एम्पियर की। इसी तरीके से voltage यहाँ से 10 वोल्ट इंक्रीज कर रहा है, तो यहाँ पर जो हमारे पास current होगी वो दो एम्पियर की इंक्रीज कर, यानी 5 वोल्ट यहाँ से इंक्रीज हो रहा है और एक एक एम्पियर की यहाँ से इंक्रीज कर रही है current. ठीक है, तो यहाँ से ये जो हमारे पास ग्राफ है ये क्या बनता है, एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनता है, यानी एक लीनियर ग्राफ हमारे पास बनेगा। और ये जो हमारे पास लाइन होती है ये हमें, इसको हम कैलकुलेट कर, करेंगे तो ये हमें रेजिस्टेंस मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर देखिए, अगर हमें V पता है और I पता है तो V होता है I इंटू R, है ना, voltage बराबर होता है current मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस। तो हमें इस रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करना है, तो रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, voltage और ये current हमारी डिवाइड में हो जाएगी। तो voltage मान लीजिए यहाँ पर क्या है 5 वोल्ट और current क्या है उस टाइम पर एक एम्पियर की, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा, रेजिस्टेंस हमारे पास आ जाएगा 5 ओहम। ठीक है, इसी तरीके से नेक्स्ट हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर इसी तरीके से हम करते हैं तो R बराबर होता है V बाई I। ठीक है, जैसे यहाँ पर हमने लिखा तो R बराबर voltage हम ले लेते हैं 10 वोल्ट, तो current क्या है उस टाइम पर 2 एम्पियर। ठीक है, तो टू वन ज़ा टू, फाइव टू ज़ा टेन, तो रेजिस्टेंस क्या आ गया 5 ओहम। तो ये जो रेजिस्टेंस है ये क्या है हमारे पास कांस्टेंट रखना पड़ता है हमें, तभी जाके हम क्या कह सकते हैं कि V क्या है डायरेक्टली proportional होता है I के। और ये जो ग्राफ क्या बनता है इसका एक लीनियर ग्राफ बनता है जो कि हमारे ओरिजिन से पास करेगा। सो आई होप फ्रेंड्स कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। सो अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट के जरिए बता सकते हैं, मैं फिर से कोशिश करूंगा वीडियो बनाने की। So thank you very much.